नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है और जब भी सूर्य ग्रहण लगता है तो जीवन में बहुत सारे बड़े बदलाव होते हैं। ज्योतिष कहता है कि जब ग्रहण लगता है तो सूर्य कष्ट में होते हैं, लेकिन अमावस्या तिथि है, शनिदेव की जयंती है, वट सावित्री व्रत है और इस दिन सूर्य ग्रहण लगना बहुत ही दुर्लभ संयोग है और ये पूरे 148 सालों के बाद दोबारा से ये संयोग बना है। ऐसे में बहुत तरह के, तमाम तरह के जो प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं वो पालन करेंगी और चूँकि ग्रहण पूरे भारत में नहीं दिखाई देगा, कुछ हिस्सों में दिखाई देगा शाम पाँच बजे के लगभग। तो ऐसे में सूतक का नियम भारत में नहीं लागू होगा। वैसे सूर्य ग्रहण का सूतक 12 घंटे पहले ही लग जाता है और सूर्य ग्रहण के समय बहुत सारे सावधानियों का पालन करना होता है। लेकिन आज हम आपके साथ झाड़ू के विशेष प्रयोग की चर्चा करेंगे कि कैसे इस अमावस्या तिथि पर आप झाड़ू के प्रयोग से जीवन की तमाम परेशानियों से, उलझनों से बाहर निकल सकते हैं। आज की भाग दौड़ बड़ी ज़िंदगी में पैसा, इज्जत, शोहरत, दौलत, इसके लिए आप दिन रात मेहनत करते हैं और इसके बाद भी अगर आपको सही तरीके से धन ना मिले, आपको लगे कि जीवन में आपकी कोई वैल्यू नहीं है तो परेशानी बढ़ जाती है। तो ऐसे में इस दिन एक छोटा सा प्रयोग किए जाएं तो आप मुश्किलों से बाहर निकल सकते हैं। देखिए, आप अगर लाख प्रयास के बाद भी, मेहनत के बाद भी सफल नहीं हो पा रहे हैं तो सूर्य ग्रहण के दिन झाड़ू का एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। जब सूर्य ग्रहण समाप्त हो जाए तब ये प्रयोग कीजिएगा, लेकिन उसके पहले जानते हैं हम झाड़ू से जुड़े हुए खास प्रयोग। देखिए, घर में अंधेरा होने के बाद झाड़ू भूल कर भी मत लगाइए। अगर इमरजेंसी हो, बहुत ज़रूरी हो तो झाड़ू तो लगा लें, पर कूड़ा बिल्कुल भी ना फेंकें, घर में ही कूड़ा रहने दें, वरना माँ लक्ष्मी का अनादर होगा, आपका धन का खर्च बढ़ जाएगा और माँ लक्ष्मी कहीं और चली जाएंगी। कभी भी घर में झाड़ू उल्टा करके मत रखिए, ये अपशकुन माना जाता है। अब उल्टा करके रखना क्या होता है? उल्टा का मतलब होता है झाड़ू का हैंडल नीचे की ओर और उसका जो फूल होता है वो ऊपर की ओर। ये अपशकुन माना जाता है, ऐसा झाड़ू भूल कर भी मत रखिएगा। घर परिवार में जैसे ही कोई सदस्य घर से बाहर निकलते हैं तो तुरंत झाड़ू मत लगाइए, ये अशुभ माना जाता है। घर में नियमित रूप से झाड़ू पोछा करने से घर में लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। और अगर आप इस सूर्य ग्रहण के दिन एक छोटा सा प्रयोग करें तो आपके जीवन की तरक्की के मार्ग खुलने लगते हैं।
तो इस सूर्य ग्रहण के दिन, यानी कि आप 10 जून को सूर्य ग्रहण लगेगा, इस दिन सुबह चूँकि आप जो अमावस्या तिथि है वो शाम पाँच बजे तक है, तो आपको एक छोटा सा प्रयोग करना है। सुबह सवेरे एकदम अंधेरा रहते ही, यानी आपको कोई देखे नहीं, टोके नहीं, आप अपने जो पास के मंदिर हैं वहाँ जाकर झाड़ू से सफाई करें और वहीं पर मंदिर छोड़ दें, तो जीवन में खुशियाँ आती हैं। वैसे देखिए इस बार ग्रहण गुरुवार के दिन लग रहा है, तो देखिए घर में गुरुवार के दिन पोछा मत लगाइएगा, नहीं तो लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। अब मान लेते हैं कि आपके यहाँ बहुत गंदगी है, आपके लिए लगाना मजबूरी है, तब ऐसे में झाड़ू पोछा करते समय, यानी कि जब आप घर को धुलवा रहे हैं या पोछा लगवा रहे हैं, तो उस पानी में हल्दी एक चुटकी डाल के करवाइए तो दोष खत्म हो जाता है। तो जब आप इस दिन आप सुबह सुबह जब मंदिर में झाड़ू आप लगाने जाइएगा तो नया झाड़ू लेकर जाइएगा, पुराना झाड़ू मत ले जाइएगा। वैसे तो हमेशा ही पोछे के पानी में नमक और फिटकरी हम कहते हैं आपको डालने, लेकिन चूँकि इस दिन बहुत खास दुर्लभ संयोग के साथ ये त्यौहार आया है, तो इस दिन आपको छोटे से प्रयोग जरूर करना है जो आपके जीवन की परेशानियों को समाप्त करेगा। तो चलिए जानते हैं, माना जाता है कि जो झाड़ू है वो देवी लक्ष्मी का प्रतीक है और झाड़ू का महत्व ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि रोगों को दूर करने वाली माता शीतला के एक हाथ में झाड़ू है और झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से आपके जीवन में खुशियां लौट आती है। तो वास्तु कहता है कि झाड़ू को एक ही स्थान पर हमेशा रखने की बजाय आप कहीं भी रख देते हैं तो जीवन में धन आगमन प्रभावित होता है। यानी आप एक स्थान बना लें कि झाड़ू को आपको हमेशा वहीं रखना है, नहीं तो आर्थिक मुश्किलें ज़्यादा परेशान करेंगी। सपने में अगर आप झाड़ू देखते हैं तो इसका मतलब होता है घर में आर्थिक नुकसान होगा। और घर में अगर बहुत समय से जो झाड़ू पड़ी हुई है उसका यूज नहीं कर रहे हैं तो इस दिन आप एक छोटा सा काम कीजिएगा, जब आप घर में झाड़ू वगैरह लगाएं तो झाड़ू को आप घर के मकड़े के जाले हल्के से उससे उसी झाड़ू से झाड़ लें और घर से बाहर ले जाकर साइड में फेंक दें। ऐसा करने से आपके जीवन के कष्ट दूर होते हैं। लेकिन चूंकि गुरुवार के दिन अमावस्या है तो आप झाड़ू नहीं फेंक सकते, नहीं तो फिर मुश्किलें आ जाएंगी। इसलिए आप क्या करेंगे, तब आप ऐसे में झाड़ू के साथ झाड़ू देते हुए घर से बाहर ले जाकर आप साइड में कर दीजिए। अब ये नहीं कि घर के अंदर झाड़ू लगाया और वहीं पर कूड़ा उठाकर रख दिया, ऐसा मत कीजिएगा। इस दिन एक छोटा सा काम करें, झाड़ू मत फेंकिएगा, बल्कि कूड़ा को झाड़ू के सहारे कूड़ा घर से बाहर निकाल कर आप उधर साइड ले जाकर फिर आप कूड़ा को फेंक दें उठाकर और झाड़ू धोकर घर के अंदर ले आएँ। तो इस तरह से आपको करने से क्या होगा कि इस दिन जो झाड़ू का प्रयोग है अमावस्या तिथि के दिन, वो आपके जीवन के कष्टों को समाप्त करेगा।
और सूर्यास्त होने के बाद तो झाड़ू पोछा नहीं ही लगाना चाहिए, लेकिन देखिए झाड़ू को कभी भी गीला करके नहीं रखना चाहिए। जब भी रखिए सुखा कर रखिए, साफ करके रखिए, गंदा झाड़ू भी नहीं रखना चाहिए। झाड़ू भूल कर भी अपने किचन में मत रखिएगा और झाड़ू को आप बेडरूम में भी मत रखिए, नहीं तो झगड़े लड़ाई होंगे, परेशानी आएगी। जब झाड़ू का यूज़ नहीं हो तो आप उसको हटा ही दें। जब भी हटाएं तो अमावस्या तिथि के दिन हटाइए तो बढ़िया रहेगा। और जब नई झाड़ू आपको उपयोग करना हो तब शनिवार के दिन कीजिए तो भी अच्छा रहेगा। क्योंकि इस दिन का प्रयोग आपको विशेष फ़ायदा उठाना है तो देव गुरु बृहस्पतिवार का दिन है और इस दिन अगर आप एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल, थोड़ा सा अक्षत, थोड़ी सी मिश्री या गुड़ डालकर आप पास के पीपल के पेड़ में जाकर अर्पित करते हैं, संभव हो तो एक चम्मच दूध ले लीजिएगा, धन की देवी लक्ष्मी आपके साथ आपके घर आती हैं, क्योंकि वहाँ पर पीपल के नीचे लक्ष्मी जी विराजती हैं। वैसे तो पौराणिक शास्त्रों में कहा गया है जिस घर में झाड़ू का अपमान होता है वहाँ धन हानि होता है, इसलिए कभी भी झाड़ू में पैर नहीं लगाइए। लेकिन झाड़ू को कभी भी खुला जगह भी नहीं रखना चाहिए, जैसे कि खुले आंगन में, खुले आसमान के नीचे, ये झाड़ू का अपमान होता है, फिर मुश्किलें बढ़ जाएंगी। और झाड़ू को हमेशा ही छिपा कर रखें, जैसे कि घर से आते जाते लोग आपके झाड़ू को ना देखें। तो झाड़ू के टोटके से घर में लक्ष्मी आती है और झाड़ू का महत्व भी बहुत है जीवन में। तो छोटे-छोटे प्रयोग करके आप अपने जीवन की खास मुश्किलों से बाहर आ जाएंगे और धन की देवी लक्ष्मी प्रसन्न होंगी। तो चलिए अब एक और चीज़, जब भी आप झाड़ू दान कीजिएगा शुभ मुहूर्त में कीजिएगा, मंदिर में दान, आदमी को मत दीजिएगा झाड़ू, नहीं तो लक्ष्मी खड़े खड़े आपके घर से चली जाएगी, याद रखिए। और जब भी खरीदना हो झाड़ू तो एक साथ तीन झाड़ू खरीदिए, जोड़े की संख्या में झाड़ू नहीं खरीदना चाहिए, अपशकुन होता है। अब आपके घर में अगर किसी को नज़र लग गई है तो जो झाड़ू से आप झाड़ू देते हैं ना, उसी झाड़ू से उस व्यक्ति को तीन बार या सात बार उल्टा वार लें और ले जाकर घर से बाहर पटक पटक कर उसको साफ करें तो व्यक्ति के नज़र दोष उतर जाते हैं। जो व्यक्ति नज़र दोष से पीड़ित है वो ठीक हो जाता है। आप ये प्रयोग अपने छोटे बच्चों के साथ भी कर सकते हैं, पर उनके शरीर में झाड़ू मत सटाइएगा। और याद रखिएगा, झाड़ू आपके घर के जीवन की खुशियों से जुड़ी हुई है, इसलिए विशेष ध्यान रखें। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।